नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel trading and solution के अंदर। गाइज ये थर्ड वीक है, ये इस वीडियो के अंदर हम nifty, bank nifty और जो अदर Sector होते हैं उनकी WEEKLY ANALYSIS आपके साथ करते हैं। तो बिना किसी टाइम वेस्ट करे गाइज अपन स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले ये nifty का यहाँ पे आप देख सकते हैं डेली चार्ट है और डेली चार्ट के ऊपर फिर से वही जो चैनल अपन ने बनाया था वो इंटैक्ट है। आप देख सकते हैं जो लास्ट वीक हमने आपसे बात करी थी कि जो वॉल्यूम्स, जैसे ये लास्ट वीक के अंदर जो कैंडल ऊपर जा रहा था उसके अंदर वॉल्यूम की एक्टिविटी नहीं थी, तो मोस्ट प्रोबेबली वही था कि जो अपन ने यहाँ पे एक रेजिस्टेंस मार्क कर रखा था और उसके साथ साथ यहाँ पे ये जो चैनल का लेवल था वहाँ पे प्राइस गया एंड वहाँ से फिर से रिजेक्ट होके नीचे की तरफ आया है। तो ये जो डेली चार्ट था यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे उसी लेवल से रिजेक्ट होके आया है। तो चलिए अब अपन आवरली चार्ट के ऊपर देखते हैं कि आने वाले जो वी शॉर्ट टर्म एंड अपनी एनालिसिस क्या रह सकती है। तो अगर मैं आवरली चार्ट के ऊपर आऊँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो लेवल था हम कुछ इस वीक से आपके साथ एनालिसिस करना चालू किया था और उसी टाइम के ऊपर ये एक आपके साथ एक लेवल ड्रॉ किया था जो कि अच्छे खासे एक सपोर्ट का काम करता। और अगर आप देखेंगे तो बार-बार उसी लेवल से मार्केट बाउंस बैक लेके फिर से अपसाइड की तरफ जा रहा है। तो इस बार जब तक जो अगर आप हमारा बायसिस पूछेंगे तो वो यही रहने वाला है कि जब तक ये जो लेवल है ये nifty के अंदर इंटैक्ट है तब तक आप कोई भी शॉर्टिंग का कॉल देखने के लिए मत सोचिएगा। लेकिन हाँ, अगर ये वाले लेवल टूट जाते हैं तो उसके बाद के अंदर एक छोटा सपोर्ट आपको ये देखने को मिल सकता है, जो कि ये गैप का एरिया भी है जो कि रह सकता है फोर्टीन तीन सौ के लमसम लमसम ये एरिया है। एंड उसके बाद के अंदर जो ये डेली का एक लेवल है हमारे पास के अंदर चौदह हज़ार वन फोर्टी टू का, वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो यहाँ से अगर आप देख सकते हैं जो अगर लास्ट आवर्स की भी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे प्रीवियस डे के अंदर क्या होता है कि मार्केट एक अच्छा खासा करेक्ट करता है, उसके बाद के अंदर जो अपन ने लेवल मार्क करा है उसी जगह से फिर से अपसाइड जाने का ट्राई कर रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वॉल्यूम की थोड़ी बहुत ही यहाँ पे मेरे को एक्टिविटी होते हुए भी दिखती है। तो आने वाले जो शॉर्ट टर्म अगर एनालिसिस अगर आप बोलेंगे, अगर हमसे पूछेंगे तो अगर ये लेवल के ऊपर सपोर्ट लिया था हो सकता है मोस्ट प्रोबेबली मार्केट फिर से अपसाइड की तरफ अपना जो रैली है उसको कंटिन्यू करे। और अगर ये लेवल टूट जाते हैं तो उसके बाद के अंदर आपको एक नीचे की तरफ अच्छा खासा फॉल होते हुए दिख सकता है nifty के अंदर। तो दोस्तों ये आ गए अपन bank nifty के चार्ट के ऊपर। bank nifty के चार्ट की अगर आप एनालिसिस पूछेंगे तो ये एक चैनल के अंदर चलते आ रहा था एंड उसको तोड़ने के बाद यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इस लेवल से इसको रेजिस्टेंस मिला था। तो ये एक लेवल था जो कि ये बनने से पहले हमने आपको बताया था, जो कि रहता है थर्टी फोर थ्री वन थ्री का जो लेवल है, इसके लिए बहुत अच्छे खासे एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर bank nifty को डेली चार्ट के ऊपर बुलिश होना है तो इसके ऊपर एक अच्छा खासा बुलिश कैंडल इसके ऊपर क्लोजिंग देना पड़ेगा। अगर उसके ऊपर इसके लेवल के ऊपर एक क्लोजिंग आ जाता है तो आप जितने भी बैंक nifty के अंदर प्रीवियस हाइज है आप उनका टारगेट आते हुए आसानी से देख सकते हैं। और अगर नीचे की तरफ देखें तो नीचे की तरफ अपने पास एक अच्छा खासा जो सपोर्ट है वो है ट्वेंटी नाइन छः सौ का, लेकिन वहाँ तक अभी आना मार्केट के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। ऐसा नहीं कह रहा कि आ नहीं सकता, देखिए stock market है, कुछ भी हो सकता है यहाँ पर, लेकिन तभी भी यहाँ तक आना थोड़ा सा मुश्किल है। अब अपन आवरली चार्ट के ऊपर आके देखते हैं जो अपनी शॉर्ट टर्म एनालिसिस क्या रहने वाली है, अपन उसको समझते हैं। तो गाइज़ ये है आवरली चार्ट। आवरली चार्ट के ऊपर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक हमने एक जोन ड्रॉ किया था जहाँ से इस वीक से हमने एनालिसिस चालू करी थी। यहाँ से आप देख सकते हैं कि मार्केट ने उसी जोन को रेस्पेक्ट करके फिर से रीटेस्ट करके मार्केट फिर से ऊपर की तरफ गया था। एंड याद हो तो हमने आपको प्रीवियस वीक ये भी एक लेवल बताया था कि अगर ये वाला लेवल टूटता है तो आपको ऊपर हज़ार से दो हज़ार पॉइंट का अच्छा खासा रैली देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे आप क्या देख सकते हैं, मार्केट खुलता है उसी पॉइंट का रजिस्टेंस लेके फिर से ये नीचे की तरफ आता है। अब यहाँ पे जहाँ पे अभी इस टाइम के ऊपर मार्केट खड़ा है, ये बहुत एक क्रूशियल पॉइंट के ऊपर खड़ा है। अगर यहाँ से कोई भी आपको बुलिश फॉर्मेशन दिखता है या आपको दिखता है कि भाई मार्केट ऊपर जाने वाला है, तो आप यहाँ से बुलिश पोजीशन बना सकते हैं। या अगर ये शॉर्ट टर्म टाइम के अंदर अगर ये वाला जो एक लेवल है बत्तीस हज़ार छः सौ पचास का, अगर मैं मार्क करूँ, अगर ये वाला लेवल अगर नीचे की तरफ टूट जाता है तो आप आसानी से जो ये नीचे जो स्विंग लो के टारगेट्स हैं आप इनको बहुत आसानी से देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप बैंक nifty के अंदर अगर आप पूछेंगे कि क्या है, तो यहाँ पे अगर डाउन साइड की अगर आप बात करेंगे तो डाउन साइड जाने के लिए सबसे पहले ये वाला लेवल टूटना ज़रूरी है, उसके बाद ही हम कोई शॉर्टिंग का ट्रेड लेंगे। और अप साइड के लिए यहाँ पे अभी भी हमारा एनालिसिस वही रहने वाला है प्रीवियस वीक जैसा। यहाँ पे अगर कोई भी एक बुलिश फॉर्मेशन हमको मिलता है तो हम यहाँ से बाय करेंगे। जो फर्स्ट टारगेट रहने वाला है वो इसका रहने वाला है। अगर ये स्विंग टूट जाता है तो ये रहने वाला है। और अगर इसी वीक अगर ये जो thirty four thousand three one three जो हमारा डेली का लेवल है अगर ये टूट जाता है तो फिर हमारे डेली के जो टारगेट्स हैं वो एक्टिवेट हो जाएंगे। और अगर आप एक और चीज़ अगर मेरे से पूछेंगे इंट्राडे बेसिस के ऊपर, मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो पूरे वीक से मार्केट एक रेंज के अंदर या बोल सकते हैं पूरे वॉलेटिलिटी वॉलेटाइल इसने सेशन दिखाए हैं सारे के सारे, कोई भी एक ट्रेंडिंग मूव मार्केट ने नहीं दिखाया। तो मोस्ट प्रोबेबली मंडे या ट्यूसडे को ऐसा हो सकता है कि मार्केट के अंदर आइदर साइड किसी भी साइड एक अच्छा खासा ट्रेंडिंग मूव आपको देखने को मिले।
चलिए दोस्तों, अब अपन
आ जाते हैं अपने Sector analysis की तरफ। यहाँ पे अगर आप देखेंगे सबसे पहला जो अपन Sector लेंगे वो रहने वाला है nifty ऑटो का। और देखिए यहाँ पे nifty auto के अंदर जो हमने आपको एक लेवल दे रखा था उधर से ही एक फिर से आज आज की अगर आप कैंडल देखेंगे तो क्या गज़ब का उस जगह से रिजेक्शन आपको आते हुए दिखता है। तो अभी भी वही एनालिसिस रहेगी nifty auto के अंदर। अगर आप देखेंगे तो बहुत अच्छा खासा पैटर्न है एंड यहाँ से अगर इसको ब्रेकआउट मिलता है तो nifty auto बहुत अच्छे खासे एक अच्छा खासा एक आपको लंबी रेस का घोड़ा बनते हुए दिख सकता है जितने भी ऑटो के स्टॉक्स हैं। साथ ही अगर अपन nifty एनर्जी की बात करें तो यहाँ पे एनर्जी के अंदर आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो आपको एक लेवल बताया था उसके ऊपर एक ब्रेकआउट मिल चुका है। यहाँ पे तो ये दो कैंडल्स हैं उनको अपन को देखना पड़ेगा कि अब आने वाले टाइम के अंदर क्या होता है। अगर यहाँ पे कोई भी एक बुलिश फॉर्मेशन अगर आपको देखने को मिलता है तो energy Sector बहुत अच्छा खासा परफॉर्म कर सकता है। और आ, आप जानते ही हैं कि हमने आपको यूट्यूब के ऊपर दो तीन energy Sector के स्टॉक्स भी रिकमेंड किए थे, जिसमें से एक गेल था, एक हिंद पेट्रो था और उसके साथ अगर आप देखेंगे तो एक पावर ग्रिड भी था। एंड उन्होंने सभी ने अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया, सभी अपने टारगेट्स दे चुके हैं। तो आप हमारे यूट्यूब की शॉर्ट्स भी देख सकते हैं जो था nifty एनर्जी का हमारी तरफ से व्यू। और दूसरा तीसरा अगर आप Sector देखेंगे तो यहाँ पे आता है nifty मीडिया। nifty मीडिया देखिए, nifty मीडिया के अंदर हमने आपसे बात करी थी जब ये यहाँ पे बॉटम आउट हो रहा था तभी बात करी थी। यहाँ पे आपको एक डेली का लेवल भी बताया था हमने कि ये वाला जो अगर लेवल टूट जाता है तो अपना जो फर्स्ट टारगेट रहने वाला है वो यही रहने वाला है। और टारगेट कैसे निकाला था मैंने आपको आवरली चार्ट के ऊपर ये चीज़ भी बताई थी। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अच्छा खासा एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर अपन को देखना देखने को मिल रहा था। और अगर आप अभी की बात करेंगे तो यहाँ पे जो इनवर्स हेड एंड शोल्डर था आवरली चार्ट के ऊपर फिर से उसका रीटेस्ट करते हैं मार्केट एक बुलिश फॉर्मेशन बना के मोस्ट प्रोबेबली फिर से कंटिन्यू करेगा अपनी ये अपसाइड की रैली और जो अपने ऊपर के जो टारगेट्स दे रखे हैं उनको ये फिर से अचीव करेगा। तो कोई भी मीडिया Sector का आपको स्टॉक्स दिखता है तो आप उसको अपने पकड़ के और उसके अंदर आप ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन हाँ, स्टॉक स्पेसिफिक रहने पड़ेंगे, आपको स्टॉक्स निकालने पड़ेंगे। दूसरा चौथे Sector की अगर अपन बात करें तो वो रहने वाला है सी एन एक्स मेटल। देखिए मेटल Sector के अंदर हमने आपको प्रीवियस वीक ही बोला था कि कोई भी इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा मेटल Sector के अंदर, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आर एस I eighty five के आसपास चल रहा था उस टाइम, तो ऑब्वियस सी बात थी कि एक अच्छा खासा आपको पुल बैक देखने को मिलेगा। और वही यहाँ पे अगर आप सी एन एक्स मेटल या जो मेटल Sector देखेंगे तो सारा मेटल Sector आपको करेक्टिंग फेस के अंदर होते हुए अभी दिख रहा है। और एक Sector अगर मैं आपको बताऊं तो वो है C N X F M C G. जो एफ एम सी जी जो Sector है देखिए एफएमसीजी Sector की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे एक अच्छे खासे ये कंसोलिडेशन पीरियड के अंदर पड़ा हुआ था एंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इसने ट्रेंड लाइन का बहुत अच्छा खासा रिस्पेक्ट करते हुए चल रहा है। तो अब देखिए एफएमसीजी जो Sector है वो nifty के साथ इन्वर्स कोरिलेट करता है। इन्वर्स कोरिलेशन का मतलब क्या होता है कि अगर nifty जब नीचे गिरता है तो एफएमसीजी Sector ऊपर जाता है। यहाँ पे अगर आप ये वाला फेज देखेंगे तो अगर आप इस जगह को nifty से कंपेयर करेंगे तो nifty इस जगह नीचे आ रहा था एंड उस जगह एफएमसीजी Sector ऊपर की तरफ आ रहा था। तो यहाँ पे अगर nifty के अंदर आपको कोई भी करेक्शन दिखता है या nifty आपको गिरते हुए दिखता है तो यहाँ पे ये एफएमसीजी का एक लेवल है। पहली बात तो इसको टूटना बहुत ज़रूरी है। और अगर nifty के अंदर कोई भी करेक्शन दिखता है तो आप एफएमसीजी Sector के अंदर इंट्राडे के अंदर आप अच्छे खासे प्रॉफिट इसके अंदर कमा सकते हैं, क्योंकि एफएमसीजी Sector बहुत अच्छा खासा उस टाइम एफएमसीजी के जितने स्टॉक है सब अच्छे खासे मूव करेंगे जब nifty करेक्ट करेगा तो। और अगर nifty और अगर एफएमसीजी के अंदर ये लेवल टूट जाते हैं तो आपको कोई भी बुलिश फॉर्मेशन बता के यहाँ पे आप अच्छे खासे अपसाइड की तरफ जो भी टारगेट्स हैं उनको देख सकते हैं। एसएल जो लगाना है एसएल आप इस ट्रेंड लाइन का लगा सकते हैं और ये जो स्विंग लो है इसका भी कोई एसएल लगा सकते हैं। तो ये था हमारी तरफ से गाइज nifty bank nifty का एनालिसिस और ये Sector analysis. आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड वीडियो को प्लीज़ शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ में। Thank you so much guys video देखने के लिए।